Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. चलिए चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर फाइव गणित का, जिसका नाम है सांतत्य तथा अवकलनीयता। ओके जी, तो ये चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एनसीईआरटी में मैं कहूँगा काफ़ी कम इसके पार्ट दिए हुए हैं, बट जब आप कॉम्पिटिटिव में जाएँगे तो ये चैप्टर बड़े रूप में आता है, कई सारे फॉर्मेट आते हैं। प्रैक्टिस के लिए मैं कहूँगा इसके लिए आप थोड़ी सी डिफरेंट बुक लगाइए एनसीईआरटी के अलावा। एनसीईआरटी में केवल कंटिन्यूटी वाला पार्ट बड़े अच्छे से दिया है, मगर डिफरेंशिएशन की प्रैक्टिस उतनी ज़्यादा नहीं दी गई है। तो आप अलग अलग बुक से डिफरेंशिएशन लगाएँगे तो आपको और ज़्यादा बेहतर रिजल्ट मिलेगा। फिलहाल चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। देखिए इस चैप्टर के दो पार्ट हैं, पहली चीज़ है सांतत्य, दूसरा पार्ट है अवकलनीयता। देखिए कोई भी फलन है, फलन क्या होता है मैथ्स में, y इक्वल टू कितना, एफ एक्स। y जो है x का फलन है, मतलब f नाम की चक्की में x को प्रोसेस करोगे तो क्या मिलेगा, y मिलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए y is equal to sine x, यहाँ पे फंक्शन कौन सा है, साइन, मतलब x पर साइन रूल लग रहा है, मतलब इनपुट पर साइन रूल लगाओगे तो क्या मिलेगा, आउटपुट। इनपुट x पर साइन रूल लगाओगे तो क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा। अब अगर आप x की वैल्यू यहाँ पर रखते हैं पाई बाई थ्री यानी कि सिक्सटी डिग्री, तो आपको बदले में साइन लगा करके, साइन रूल लगा करके साइन पाई बाई थ्री कितना मिलता है भाई साहब, रूट थ्री बाई टू। कितना मिलता है, रूट थ्री बाई टू। समझ में? तो ये हो गया इनपुट, ये हो गया आउटपुट। बच्चों मैथमेटिक्स में हर फंक्शन का एक डोमेन होता है, हर फंक्शन का एक डोमेन होता है कि वो कहाँ से कहाँ तक डिफाइन है, वो कहाँ से कहाँ तक डिफाइन है, उसको प्रांत बोलते हैं फंक्शन का। फंक्शन का प्रांत बताता है कि वो फंक्शन कहाँ से कहाँ तक डिफाइन है, ठीक है ना। अब देखिए जब आप फंक्शन का ग्राफ बनाते हैं, जब आप फंक्शन का ग्राफ बनाते हैं और जैसे एग्जाम्पल के लिए आप लिखते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने आपको कोई फंक्शन दे दिया x square minus nine upon x minus three, ये कोई फंक्शन है बच्चों, x square minus nine upon x minus three, ये कोई फलन है आपके सामने। अगर मैं बोलूंगा कि इस फलन का डोमेन क्या है, इस फलन का डोमेन क्या है, तो ग्यारहवीं क्लास आपने सबने पढ़ी है, तो आप कहेंगे कि सर डोमेन परिभाषित होने के लिए x माइनस थ्री का मान कभी जीरो के इक्वल नहीं होगा, नहीं होना चाहिए, मतलब x minus x is not equal to कितना, three, only three, x is not equal to three, मतलब ये जो अपना फलन है ये हर वास्तविक संख्या खाएगा मगर केवल थ्री नहीं खाएगा। तो इसका डोमेन कितना हो गया, आर माइनस थ्री। कितना हो गया डोमेन, मतलब हम सब कुछ लेंगे, हम केवल थ्री नहीं लेंगे। तो बच्चों इस थ्री पॉइंट को देखिए, इस थ्री पॉइंट को हमने बाहर निकाला, इस थ्री पॉइंट को हमने बाहर निकाला फलन के कि नहीं निकाला। मतलब एक तरीके से देखिए कि हमारी चक्की थी, हम अपनी चक्की में सब कुछ खिला सकते थे, है ना, हम गेहूं डाल सकते थे, ज्वार डाल सकते थे, चना डाल सकते थे, बट जैसे ही हम अपनी चक्की में पत्थर डालेंगे तो पत्थर पिस के नहीं आएगा, चक्की खराब हो जाएगी। क्या हो जाएगी चक्की मतलब चक्की का कोई आंसर आपको नहीं मिलेगा। सिमिलरली इसी तरीके से अगर आप इस फ़ंक्शन में थ्री डालेंगे, क्या डालेंगे? थ्री डालेंगे। तो यदि आप थ्री डालते हैं तो देखिए एफ़ ऑफ़ थ्री पर आपका जो फ़ंक्शन आएगा वो आएगा nine minus nine upon three minus three, zero upon zero. बच्चों ये ज़ीरो अपॉन ज़ीरो वन नहीं होता कि ज़ीरो वन जा ज़ीरो कर दिया, ज़ीरो अपॉन ज़ीरो ज़ीरो भी नहीं होता है। ये है अन अनिर्धार्य। क्या है ये?
अनिर्धारित
मतलब मैथ्स का एक ऐसा कंसेप्ट है जिसका कोई आज तक अता पता नहीं है, जिसका कोई वैल्यू नहीं है, समझ गए ना? जैसे इंसानों की दुनिया में भूत, समझ गए ना, ऐसे मैथ्स की दुनिया का ये नंबर है ज़ीरो बाई ज़ीरो, अनिर्धार्य है। अब आप बोलेंगे कि सर इसको मैं ग्राफ में ड्रॉ कैसे करूँ? प्रॉब्लम को समझिए, क्या प्रॉब्लम आ रही है। अगर आप इसका zero x equal to three पर देख रहे हैं, ज़ीरो बाई ज़ीरो आ रहा है। अब आप ग्राफ ड्रॉ करेंगे वन पर, टू पर, ऐसे ड्रॉ करते आएँगे माइनस वन पर, तो माइनस वन पे भी कोई ना कोई वैल्यू देगा कि नहीं देगा? अब मैं वैल्यू नहीं निकाल रहा हूँ, सपोज <clears throat> ऐसे कुछ चला रहा हूँ, ऐसे कोई भी ग्राफ, मान लीजिए ऐसे ये ग्राफ आया, ओके वन टू, बेटा जैसे ही आप 2.9 पर पहुंचे, किस पर पहुंचे?
टू पॉइंट नाइन
2.9 पर, तो भी ये वैल्यू देगा, देगा कि नहीं देगा? बट जैसे ही आप थ्री पर पहुँच रहे हैं तो थ्री पर पहुँच करके आपको कोई वैल्यू नहीं मिल रही, यहाँ पर मतलब एक सडन जंप आएगा, एक ब्लैंक स्पेस आएगा, यहाँ पे खाली जगह आ जाएगी, आ जाएगी नहीं जाएगी? क्योंकि यार आपको उसकी वैल्यू पता ही नहीं है, आपको उसकी वैल्यू पता ही, आई बात समझ में, आई बात समझ में, मतलब यहाँ पर एक खाली जगह आ गई।
नहीं है।
अब खाली जगह आने के बाद 2.9999 पे वैल्यू आ रही थी, बट थ्री पर कुछ वैल्यू, चलो आपने छोड़ा, चलो आगे बढ़ते हैं।
नहीं आ रही।
आपने कहा भाई 3.1 पे वैल्यू निकालते हैं, किस पे निकालते हैं?
Three point one
3.1 पे। किसी ने और क्लोज निकाली 3.01 पे, वो भी आ गई। किसी ने और पहले निकाली 3.00, वो भी आ गई, मगर 3 पे नहीं आई।
one
ओके, अब देखो दो तरीके हैं भाई साहब, अब दो तरीके हैं, मतलब ये तो 3 था, 3 पर तो जंप आ गया और 3 पर तो वैल्यू देने को फंक्शन ने मना कर दिया कि हम 3 पर नहीं देंगे, चाहे जो करना हो कर लो। अब दो तरीके हैं, या तो 3 के बाद, 3 के बाद देखिए ये जो इस कंडीशन थी 2.99, इसको बोलते हैं फिजिक्स मैथ्स में 3 माइनस एच। क्या बोलते हैं?
three minus
मतलब 3 के जस्ट पहले वैल्यू, तो 3 के जस्ट पहले वैल्यू ये निकली है। होप मान लो ये वैल्यू है के वन, मान लो ये वैल्यू कितनी है, होगी कुछ 10 15 50 जो भी होगी, मगर मैंने मान लिया उसकी वैल्यू क्या है के वन।
K one
आई बात समझ में? उसकी वैल्यू क्या है के वन। अब ये देखिए थ्री माइनस एच है, ओके, ये थ्री माइनस एच है। आपने फिर इसके बाद वैल्यू निकाली बिल्कुल जस्ट आगे थ्री प्लस एच पर, तो दो चांसेस हैं, दो चांसेस हैं। कैसे दो चांसेस हैं? वैल्यू जस्ट यहीं से शुरू हो जाए, बोलो दो चांसेस है, वैल्यू जस्ट यहीं से शुरू हो जाए। आप लेवल देखिए वैल्यू का, देखिए यहाँ पर जस्ट पहले लेवल मिल रहा वैल्यू का कितना बेटा, के वन, यस और नो। और इस पॉइंट के थ्री के जस्ट बाद भी अगर आप लेवल देखें वैल्यू का, तो भी लेवल कितना मिल रहा है के वन।
K one
वाई की वैल्यू कितनी मिल रही है के वन।
K one
मैं मिटा देखो बना रहा हूं मगर थोड़ा सा कचड़ा हो जाएगा, ये देखो दिख गया, इसी के ऊपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अरे भाई अब देखो दोनों का वाई का लेवल सेम नहीं मिल रहा, ये देखो यहाँ पे, यस और नो। एक तो सिचुएशन ये हो सकती थी, मतलब आप क्या देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि जो लेफ्ट हैंड पर वैल्यू आई है f of three minus h और एफ ऑफ थ्री प्लस दोनों बराबर हैं किसके, के वन के, तो इसको बोलते हैं लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, लिमिट एग्जिस्ट कर रही है। समझ में आया ना? मतलब आप वैल्यू ना बता पाए तो कोई बात नहीं, आप सन के ऊपर जा करके उसका टेम्परेचर थर्मामीटर रख करके ना बता पाए कोई बात नहीं, आपने दाएँ का टेम्परेचर देखा, आपने बाएँ का टेम्परेचर देखा, दोनों टेम्परेचर क्या है, बराबर आए, दोनों टेम्परेचर क्या है, तो आपने अप्रॉक्सीमेट कर लिया भाई बिल्कुल जस्ट इधर का टेम्परेचर भी वही है, जस्ट उधर का टेम्परेचर भी वही है, है ना। आपने एक रसगुल्ला खाया है बीच में से, इधर भी मीठा है इधर भी मीठा है, ऑब्वियसली बीच में भी क्या होगा, मीठा ही होगा। हाँ यार, एक आपने अप्रोक्सीमेशन कर लिया, तो आपने थ्री में मान लिया कि इसकी वैल्यू भी कितनी आ रही है, के वन, तो आपने कहा थ्री की लिमिटिंग वैल्यू कितनी है, के वन। क्या है लिमिटिंग वैल्यू, के वन। तो जहाँ फंक्शन कोई आंसर नहीं देता है, कोई आंसर नहीं देता है, जहाँ पर डिसकंटिन्यूअस होता है फंक्शन, तो हमको वहाँ पर क्या आंसर देना पड़ता है, लिमिटिंग वैल्यू। कौन सी वैल्यू, समझ गए ना भाई। किसी ने कहा अपनी हद में रहना, तो अपनी हद डिसाइड कर लीजिए, समझ गए ना। ऐसे ही फंक्शन कह रहा है थ्री पॉइंट पर फंक्शन ने आदेश दिया है अपनी लिमिट में रहना, है ना, थ्री को टच करने की कोशिश भी मत करना। तो थ्री पर कोशिश टच नहीं करेंगे, मगर थ्री के पहले और थ्री के बाद में वैल्यू निकाली और दोनों वैल्यू सेम निकल गई है, मतलब इस पर इसकी लिमिटिंग वैल्यू क्या एग्जिस्ट कर रही है, के वन। क्या कर रही है, के वन। तो क्या लिखूँगा मैं इसको, इसको मैं लिखूँगा, इसको बोलते हैं बेटा थ्री के लेफ्ट साइड में, इसको बोलते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, बाईं सीमा। क्या बोलते हैं, लेफ्ट हैंड लिमिट, बाईं सीमा। इसको क्या बोलते हैं बेटा, दाईं सीमा, right hand limit, equal to कितना बेटा, देखिए अभी तक फंक्शन की सीमा विद्यमान हुई है। क्या विद्यमान हुई है, सीमा। अब मैं बताता हूं दूसरी बात की अगर सीमा विद्यमान ना होती तो कैसा होता। अभी तो आपने देखा जहां पे इसका लेवल खत्म हो रहा था वहां पे इसी का लेवल क्या हो रहा था, शुरू हो रहा था, हो रहा था ना। अब मान लीजिए दूसरी कंडीशन ये होती, ये फंक्शन था, ये ब्रेकिंग पॉइंट था, यहां पे हवा हवा हो गया था, बोलो ऐसा नो, और इसके बाद जब ये शुरू हुआ तो यहां से शुरू हुआ, जस्ट इस पॉइंट ओ तेरी, ये देखो भाई साहब। अब देखिए भाई ये है अपना पॉइंट, मान लो ए है, अब ए थ्री की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ए की बात कर रहा हूं, जनरल पॉइंट ए, सामान्य बिंदु ए। तो ए के पहले का बिंदु क्या होगा, ए माइनस एच, और ए के बाद का बिंदु क्या होगा भाई, ए माइनस एच पर जो आपका वाई मिल रहा है, जो आपको आउटपुट मिल रहा है, ये देखिए भाई साहब के वन मिल रहा है, बोलिए हाँ। और ए प्लस एच पर जो आपको लेवल मिल रहा है, ये देखिए क्या मिल रहा है, के टू, और दोनों एक जैसे नहीं है, यस और नो। मतलब बाईं सीमा f of a minus h जो है वो f of a plus h के बराबर नहीं है, के वन और के टू इक्वल, इसका मतलब इस पर सीमा ही एग्जिस्ट करेगी नहीं, इस पर सीमा का मान ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। तो आप क्या लिखेंगे, सीमा का अस्तित्व नहीं, सीमा का अस्तित्व नहीं।
अस्तित्व नहीं।
ठीक है? और जो सीमा का जिस पर अस्तित्व नहीं है वो कभी कंटिन्यूअस हो ही नहीं सकता, वो कभी सतत हो ही नहीं सकता है, कभी भी वो सतत हो ही नहीं सकता है।
हो ही नहीं सकता।
समझ में आ गया ना? जिस पर सीमा का अस्तित्व नहीं है वो कभी सतत हो ही नहीं सकता है। क्यों नहीं हो सकता? ध्यान से देखिए इस पॉइंट को, ये मैं मार्जिन हटा रहा हूं, ये देखिए इतना बड़ा गैप है, देख रहे हैं आप लोग, एक ही पॉइंट में इतना बड़ा गैप। भाई आप इतना बड़ा गैप को मतलब एक ही पॉइंट पर इतनी सारी वैल्यूज कैसे आ जाएंगी आपकी? एक ही पॉइंट पर बहुत बड़ा गैप है। लेवल सीधे क्या हो रहा है, के वन से लेके के टू, लेवल के क्या हो रहा है, के वन से लेके के टू। बट अब यहां पर देखिए ऐसा फलन जो है, ऐसा फलन जो है ये जो है आपका सीमा अस्तित्व उस पर कर सकता है, सीमा अस्तित्व उस पर कर सकती है। देखिए ध्यान से, इसमें लेफ्ट हैंड लिमिट, ये बाईं सीमा है, ये दाईं सीमा है, ये क्या है, बराबर है, ये बाईं सीमा बराबर है, ये दाईं सीमा भी क्या है।
बराबर।
अगर ये पॉइंट भी एग्जिस्ट हो जाए, बस एक ही पॉइंट रखना था मुझे, ये देखिए एक ही पॉइंट रखना था, तो देखिए ध्यान से क्या हो जाएगा, L H L left hand limit और कौन सी लिमिट, राइट हैंड लिमिट, और फंक्शन की वैल्यू किस उस पॉइंट पर, ए पर। यहां पे फिलहाल थ्री है, फिलहाल क्या है, थ्री है। अगर तीनों वैल्यू बराबर हो गई, अभी बीच में हवा थी, बोलो हाँ या ना, बीच में गैप था, अगर मैं इस गैप को भर दूं, इस गैप को भर दूं, समझ गए ना, और वो गैप का लेवल भी क्या हो, वही हो जो दाईं सीमा का हो और बाईं सीमा का हो, इस गैप को मैं भर दिया तो मैं बताइए बिना पेन उठाए इस ग्राफ को बना सकता हूं कि नहीं बना सकता?
Yes sir. Yes sir.
बना सकता हूं ना। तो ऐसा ग्राफ जिसको आप बिना पेन उठाए बना सकते हो उसको बोलते हैं सतत फलन। क्या बोलते हैं?
सतत फलन।
सतत फलन। और जो पेन उठाए बिना नहीं बना सकते उसको हम क्या बोलते हैं? असतत फलन। भाई आपने देखा था इस बिंदु पर आपकी दाईं सीमा और बाईं सीमा बराबर आ रही थी और उनकी हाइट कितनी आ रही थी? के वन। क्या आ रही थी? के वन। मान लीजिए इस बिंदु पर वैल्यू आ रही है, वैल्यू क्या है हो रही है? आ रही है। ऐसा फलन है जिस पर वैल्यू भी के वन आ रही है, तो वो फलन क्या कहलाएगा? सतत फलन। क्या कहलाएगा?
तो गया तो था ना।
नहीं, अगर ऐसा फलन मैंने दिया आपको कि वैल्यू भी क्या आ रही है, आ रही है। अब मान लीजिए, चलिए चल चलिए मैं आपको फंक्शन दिए देता हूं, मैं लिख करके आपको दिए देता हूं कि ऐसा है, मतलब मैंने खुद कह दिया आपको कि इस पॉइंट पर वैल्यू कितनी आ रही है, के बना रही है, ठीक है ना। जैसे मैंने ये फंक्शन आपको दे दिया, कब, जैसे मैंने आपको ये फंक्शन दिया f x equal to x square minus nine upon x minus three, कब, when x is not equal to three, आपने इसको हल किया, आपने x is not equal to three, क्योंकि थ्री पे ही बैंड बज रही थी, बोलो हाँ। और मैंने डेडिकेटेडली आपको कह दिया कि चिंता मत करना, x इक्वल टू थ्री पर मैंने अपने वैल्यू क्या दे दी है, के वन।
के वन।
लो भाई साहब, अब लेफ्ट हैंड लिमिट आपने कितनी निकाली, K one, right hand limit कितनी निकाली, के वन।
के वन।
हाँ, आप x इक्वल टू थ्री पर पुट करते अगर तो वो अनडिटर्मिनेट आती, मगर उस पर देखिए क्या लिखा है, नॉट इक्वल टू थ्री, मतलब थ्री रखने का अधिकार इस पर, थ्री रखने के लिए आपको मैंने अलग से ही वैल्यू दे रखी है, और उसमें मैंने खुद से कह रखा कि थ्री पर वैल्यू क्या लेना है आपको, के वन।
नहीं है।
तो बताओ अब फलन कैसा होगा, सतत होगा। कैसा होगा? सतत। समझ में आया गया ना? अब सीधी बात है, आप ही अगर स्कूल में कंटिन्यूअस होते हैं, सतत होते हैं, समझ गए ना, तो आपके आजू वाले वालों को पता होता है कि आप स्कूल में आए थे, आपके बाजू वाले को पता होता आप स्कूल में आए थे और आप कहाँ बैठे थे, हाँ या ना, कहाँ बैठे थे, आपकी सीट की वैल्यू क्या थी, और आपको खुद भी पता होता है कि आप कहाँ बैठे थे। बोलिए यस और नो। तो यदि आपका आजू वाला, आपका बाजू वाला और आप खुद तीनों जन एग्री कर रहे हैं कि आप उस जगह पर बैठे थे, तो आपका फलन कैसा होगा? सतत होगा। समझ में आया कि नहीं आया? और यदि एग्री नहीं कर रहे हैं तो फलन असतत होगा। सवाल करिए क्या है?
तो जैसे गैप गैप भी रहता तब भी होगा।
नहीं, देखिए अगर गैप होता, मान लीजिए इस बिंदु पर गैप है, ये देखिए मान लीजिए इस बिंदु पर गैप है, मतलब आपके पास सीमा तो अस्तित्व कर रही है, सीमा अस्तित्व कर रही है, मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट बराबर आ रही है, तो सीमा तो अस्तित्व कर गई है, परंतु उस बिंदु पर फलन की वैल्यू नहीं आ रही है। मतलब मालूम क्या हो गया, आपके दोस्त ने कहा कि श्री कृष्ण आया था, आजू वाले ने, आपके दोस्त बाजू वाले ने कहा कि श्री कृष्ण आया था, मगर श्री कृष्ण से खुद पूछा गया कि श्री कृष्ण क्या तुम आए थे, उसने खुद मना कर दिया कि मैं कल नहीं आया था। तो आजू बाजू वाले ने तो कह दिया कि हाँ इस वैल्यू पर बैठा था, इसकी वैल्यू ये है, मगर आपने खुद मना कर दिया है, तो क्या इसको आप बिना पेन उठाए बना सकते हो? नहीं बना सकते हो। उसके लिए आपका इस वैल्यू पर मान आना ही पड़ेगा और तीनों मान ये बराबर होंगे, तीनों मान ये बराबर होंगे। तो आपको कुछ चीज़ें समझ में आई हैं। पहली चीज, किसी फलन के सतत होने के लिए सीमा का अस्तित्व करना बेहद क्या है, जरूरी।
जरूरी है।
समझ में आ गया ना? मतलब यदि सांतत्य मंजिल है तो क्या है, सीमा उसका रास्ता है।
रास्ता
समझ गए? दाईं सीमा बाईं सीमा बराबर होगी तभी फलन सतत होगा। अगर सीमा का अस्तित्व नहीं है तो फलन भी सतत नहीं होगा।
नहीं होगा।
समझ में आ गया? तो दाईं सीमा निकालिए, बाईं सीमा निकालिए, दोनों को बराबर दिखाइए और दोनों को बराबर दिखाने के बाद, दोनों को बराबर दिखाने के बाद आपको फलन का भी मान निकालना है उस बिंदु पे।
बराबर। बाद।
अगर फलन का मान उस बिंदु पे क्या आ जाता है, बराबर, तो फलन का मान उस बिंदु पे क्या आ जाता है, किसके बराबर, दाईं सीमा के और बाईं सीमा के, तो फलन का अस्तित्व होगा उसमें, सॉरी सांतत्य होगा, अदरवाइज सांतत्य
बराबर। बाएँ।
नहीं
नहीं होगा। सांतत्य मतलब कंटिन्यूअस, सांतत्य मतलब
सर दाएँ सीमा बराबर बाएँ सीमा निकालेंगे।
हाँ हाँ हाँ, फलन का मान निकालेंगे उस बिंदु पर, जिस बिंदु पर आपको बोला गया है उस बिंदु पर फलन का मान चेक करिए।
दोनों सीमा बराबर आ गई। उसके बाद क्या करेंगे? Yes sir.
और सर वो फलन का मान नहीं दिया तो नहीं दिया जैसे आप
फलन का मान नहीं, मतलब बिंदु नहीं दिया, क्या कह रहे हैं आप, बिंदु नहीं दिया, ऐसा हो कैसे सकता है, फिर प्रश्न कैसे बनेगा? बिंदु तो दिया होगा ना जिस पर चेक करना है, उसका प्रश्न कैसे बनेगा भाई?
जैसे सर आपने बोला इक्वल नहीं होना वहाँ आपने के दे दिया उसका के नहीं हो तो वो सतत नहीं होगा मतलब।
तो इक्वल के लिए दिया है ना, के नहीं हो तो मतलब कुछ ना कुछ दिया होगा।
के वन दिया हो।
आप ये कहिए कि अगर उसके इक्वल ना हो तो बिल्कुल असतत होगा।
हाँ।
चलिए आइए देख लेते हैं, एक सवाल को देख लेते हैं। मैं आपके सामने एक स्पेशली डिजाइंड फंक्शन बना रहा हूं खुद से, एक मैं आपको खुद से एक <clears throat> फलन बना करके दे रहा हूं और आपको चेक करना है कि x इक्वल टू थ्री पर सतत है या नहीं है। चलिए देखिए, एफ एक्स इक्वल टू है x square minus nine upon x minus three whenever x is not equal to three. हाँ या ना? मतलब दाईं सीमा और बाईं सीमा के लिए रिस्पॉन्सिबल ये वाला फलन है। दाईं सीमा और बाईं सीमा के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सा फलन है? ये वाला फलन है। और बिंदु x इक्वल टू थ्री पर मैंने खुद से मान लिख करके दिया है छह। अब आप इस पे सवाल नहीं उठाएंगे क्योंकि ये सवाल है, क्योंकि ये सवाल है, इस पे सवाल नहीं उठाना कि ये कहां से आ गया। आपको ये नहीं बोलना है कि ये कहां से आ गया, आपको सवाल नहीं उठाना भाई तीन पे छह दिया, बस हमारा ग्राफ बना दिया उसने, ये ग्राफ है, ये क्या है? एक ग्राफ है। अब अपन को ग्राफ नहीं बनाना, अब अपन को चेक करना है। तो सबसे पहले सतत है देखने के लिए हमारी पहली condition f equal to three पर मान कितना है? छः। नंबर वन दे के अलग करो। चलिए अब देखते हैं आगे की वैल्यू थ्री पर दाईं सीमा देखेंगे, बाईं सीमा देखेंगे, ठीक है ना। अब देखिए आपके मन में सवाल आता है, सर हम कैसे पता चले कि दाईं सीमा बाईं सीमा हमें अलग अलग निकालना है? अरे भाई देखिए, अगर थ्री के आजू और थ्री के बाजू, x is not equal to three, मतलब x three के बराबर या तो थ्री से बड़ा है या थ्री से छोटा है, थ्री से बड़ा है या थ्री से, दोनों स्थितियों पर देखिए, दोनों स्थितियों पर एक ही प्रकार का फलन है कि दो अलग अलग प्रकार का फलन है? एक ही प्रकार का फलन है। मतलब थ्री से बड़े के लिए भी वही फलन है और थ्री से छोटे के लिए भी वही फलन है।
वही
आ रही बात समझ में?
सर अलग अलग अलग
<clears throat> अलग अलग आते हैं, बिल्कुल आते हैं। आपने देखा होगा मॉड एक्स, मॉड एक्स आपने देखा होगा, एक्स ग्रेटर देन जीरो के लिए कुछ अलग रहता है, एक्स लेस देन जीरो के लिए कुछ अलग रहता है। यस और नो? तो भाई थ्री ग्रेटर पे भी वही है और थ्री लेस पे भी वही है।
वही है।
तो अलग अलग दाईं सीमा बाईं सीमा निकालने का कोई मतलब नहीं है, सीधे एक ही ट्रैक में दाईं सीमा बाईं सीमा निकालिए। आइए देखते हैं तो क्या निकालते हैं हम, right hand limit left hand limit. किस पर निकालना है? थ्री पर। किस पर निकालना है? थ्री पर। So <clears throat> limit x tends to three, limit x tends to three, three पर मतलब x three की ओर बढ़ रहा है, x किसकी ओर जा रहा है? थ्री की ओर। भैया तो दोनों चीजें इंक्लूड हैं, दाएं से भी जा सकता है बाएं से भी जा सकता है। x three की ओर जा रहा है तो एफ एक्स का मान limit x tends to three, f x का मान कितना है? X square minus nine upon x minus three. बोलिए यस। चलिए limit x tends to three, इसको मैं क्या लिख सकता हूं? देखिए x tends to three, nine को मैं थ्री का स्क्वायर लिख सकता हूं, तो ये हो जाएगा x plus three into x minus three upon में कितना बेटा? एक्स माइनस थ्री से एक्स माइनस थ्री कैंसिल हो गया।
क्लियर, कैंसिल हो गया ना। अब देखिए, अब आपके पास जो बच गया उसमें पुट करके देखिए, थ्री प्लस थ्री आंसर कितना आया? छः। आ गया समझ में ना। तो ये कंपोजिट लिमिट है जो दोनों को समेटे हुए अपने अंदर, संयुक्त लिमिट है, इसमें लेफ्ट भी इन्वॉल्व है, इसमें राइट भी।
इन्वॉल्व
अब आप ले करके कर लीजिए, अगर आपको टाइम पास करना है तो x की जगह a प्लस एच, यानी फिलहाल यहाँ थ्री प्लस एच और यहाँ थ्री माइनस एच, कोई मतलब नहीं निकलेगा, टाइम खराब होगा आपका, वो एच टेंस टू जीरो लगाना पड़ेगा।
H H tends to zero हो जाएगा।
लेकिन पेपर में तो वही
हाँ नहीं, वो जरूरत है, ऐसा नहीं है कि पेपर में वही करना पड़ेगा। आपके पास क्वेश्चन कैसा आया वो डिपेंड करता है। अगर क्वेश्चन आपके पास तीन फंक्शन में आया है तो आपको वो करना पड़ेगा, ग्रेटर का अलग है, लेसर का अलग है। और अगर क्वेश्चन आपके पास सीधे नॉट इक्वल टू थ्री है तो यार एक ही में करो ना। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर हो गया। तो मान कितना आया? छः। तो बताइए सीमा का मान कितना है?
छः।
छः
छः। और इसी में इन्वॉल्व है। बोलिए दाई सीमा कितनी आएगी? छः।
छः छः
बाई सीमा कितनी आएगी? छः ही आएगी। समझ गए? लिखना हो ज़्यादा तो लिख दो भाई साहब। अतः, हिंदी में तो लिखना बड़ा आसान है।
एल
अतः एफ एल एच एल दाई सी बाई सी दाई सीमा बराबर F of three plus H बराबर कितना?
छः छः
एच है ना, छः। बाई सीमा बराबर F of three minus H बराबर कितना? छः। और फलन का मान कितना? छः। फलन का मान कितना दिया है?
छः
छः दिया। समझ में आया? अतः यह फलन क्या होगा? सांतत्य होगा, सांतत्य होगा। समझ गए? अब मैं आपको कुछ चुनिंदा फलन बता देता हूं जो हर जगह सांतत्य होंगे बेटा। जैसे एग्जाम्पल के लिए पहला फलन है पॉलिनोमियल फंक्शन, बीजगणितीय फलन। कौन सा फलन?
बीजगणितीय
बीजगणितीय फलन मतलब जो फलन x की पावर में हुआ करते हैं। पी एक्स बराबर x की पावर कुछ भी है, n प्लस x की पावर n माइनस वन, यहाँ कोई कांस्टेंट लगा दो, a n a a zero a one, मतलब x की पावर के फलन, बीजगणितीय फलन। बीजगणितीय फलन मतलब जिनके अपॉन में कुछ ना हो, जिनके नीचे अपॉन में कुछ ना हो। अगर अपॉन में हो गया तो वो बन जाएंगे परिमेय फलन। क्या बन जाएंगे?
परिमेय
परिमेय फलन।
हाँ, परिमेय फलन की बात नहीं हो रही है, बीजगणितीय फलन की बात हो रही है बेटा। बीजगणितीय फलन सर्वथा सांतत्य होते हैं। सर्वथा क्या होते हैं?
सांतत्य।
सांत। एक्स का कुछ भी मान दे दो आपको वो वैल्यू देंगे। जो एक्स का कुछ भी मान देने पर वैल्यू देगा वो क्या होगा? सांतत्य ही तो होगा। क्योंकि सांतत्य का पंगा उठता कहां पे है? जहां पर वैल्यू दी और आंसर नहीं आया, वहीं पर तो सांतत्य चेक होगा। बोलो यस और नो। भाई चक्की खराब हुई वहीं पर तो दिक्कत बनेगी ना, यस और नो। तो ये हो गया सांतत्य का पहला कंसेप्ट कि आपको चेक करना है उस बिंदु पर दाईं सीमा और बाईं सीमा, ठीक है ना, दाईं सीमा बाईं सीमा। अगर अलग अलग फंक्शन दिया हुआ है तो आप x equal to a plus h एक बार पुट करें और एक x equal to a minus h put करें। अब इस चैप्टर में दो प्रकार के प्रश्न बनेंगे। दो प्रकार के प्रश्न कैसे हैं? पहला, बिंदु दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है?
बिंदु।
बिंदु दिया हुआ है और आप उस पर सांतत्य चेक करिए। खुद क्वेश्चन कह देगा कि बिंदु दिया हुआ है, इस बिंदु पर सांतत्य चेक करो। बहुत सिंपल, उस बिंदु के आजू पर, उस बिंदु के बाजू पर वैल्यू डालिए फंक्शन की और चेक करिए, और उस बिंदु पर भी चेक करिए। पहला, पहली चीज। दूसरी चीज, बिंदु दिया है तो सांतत्य चेक करना है। दूसरा, फंक्शन खुद कहेगा कि ये फलन सांतत्य है, ये फलन, सांतत्य है, ये फलन सांतत्य है, इस बिंदु पर सांतत्य है या पूर्णतः सांतत्य है। उस बिंदु पर सांतत्य है तो अच्छी बात है, और अगर पूर्णतः सांतत्य है तो लपेटे में सारे बिंदु आ जाएँगे। बोलो हाँ।
Yes sir.
जैसे मैं कहूँ कि भाई मुकुल हर दिन स्कूल गया, मुकुल हर दिन मतलब मुकुल छह तारीख को भी स्कूल गया, बोलो हाँ।
School yes sir.
तो भाई अपन को खुद चुनाव कर लेना कि भाई हर दिन बोल रहा, मतलब हर बिंदु जहाँ भी निकालने को बोले निकाल दो, यस और नो। तो इस तरीके से यदि कोई कहे कि फलन यदि सांतत्य है तो, तो सांतत्य दिया रहेगा और आपसे बोलेगा के का मान ज्ञात करो। क्या ज्ञात करो?
के का मान।
के का मान ज्ञात करो। तो सांतत्य दे करके आपसे कुछ मान निकलवाएगा। तो इस टाइप के प्रश्न की शुरुआत क्या होगी, लिखोगे दिया गया है कि हमारा फलन इस बिंदु पर सांतत्य है, अतः दाईं सीमा बराबर बाईं सीमा बराबर फलन का मान। तो एक बार इसको उठा के इससे जोड़ोगे, ये बराबर ये जोड़ोगे तो एक समीकरण बनेगा। बोलो हाँ।
Yes sir.
दाईं सीमा बराबर फलन का मान तो एक समीकरण बनेगा। एक बार बाईं सीमा बराबर फलन का मान तो दूसरा समीकरण बनेगा। बनेगा कि नहीं बनेगा?
Yes sir.
फिर उन दोनों समीकरणों को हल करोगे तो जो आपसे पूछा गया है, के पूछा गया है, ए पूछा गया है, उसका मान आराम से आ जाएगा। समझ में आया? तो इस तरीके से आपको सांतत्य के प्रश्न करने हैं। अब ये बात आती है कि आखिर सांतत्य का उपयोग क्या है, सांतत्य का फायदा क्या है। देखिए फलन के सांतत्य होने से फायदा क्या है। ये कोई मेरे पास फलन है बेटा, अवकलन का मतलब होता अवकलन, जैसे फिजिक्स में आपने पढ़ा था v बराबर D S by D T, वेग बराबर विस्थापन में परिवर्तन की दर, विस्थापन में परिवर्तन की दर, जिसको बोलते थे अपन delta S upon delta, और ये आता था क्या, टेन थीटा। क्या आता था?
Tan theta.
Tan theta. मतलब कि विस्थापन समय ग्राफ की प्रवणता, विस्थापन समय ग्राफ की प्रवणता जो थी वो हुआ करता था वेग, विस्थापन समय ग्राफ की प्रवणता। तो यदि किसी बिंदु पर आपको वेग निकालना पड़ता था इस बिंदु पर, तो इस बिंदु पर प्रवणता निकालने के लिए क्या करोगे भाई? इस बिंदु पर स्पर्श रेखा खींचोगे, बोलो हाँ या ना, तभी तो प्रवणता निकलेगी। क्यों? क्योंकि प्रवणता का मान होता है टेन थीटा। प्रवणता क्या होती है? टेन थीटा, जिसको ढाल बोलते हैं। किसी बिंदु का ढाल निकालने के लिए उस बिंदु का ढाल क्या है, उस बिंदु से स्पर्श रेखा खींचिए, बोलिए हाँ है ना। किसी बिंदु का ढाल निकालना है, उस बिंदु पर कैसा ढाल है, तो उस बिंदु पर स्पर्श रेखा खींचिए और उस बिंदु पर स्पर्श रेखा का ही ढाल निकलेगा, तो वो कहलाएगा delta y by delta x. कहो हाँ या ना? नहीं पता क्या? चलो नहीं पता है तो याद करो। देखो वेग बराबर होता था विस्थापन बटे समय अंतराल, हाँ या ना। मतलब कुल मिला के काम की बात यह है भाई साहब कि अगर आपको किसी फलन का अवकलन करना है, क्या करना है? अवकलन का मतलब उस फलन पे, फलन के ग्राफ में, उस फलन के ग्राफ में स्पर्श रेखा खींचो, और उसका क्या निकालो? ढाल निकालो। क्या निकालो?
हाँ।
तो मेन कारण यह है कि स्पर्श रेखा तो खींचनी पड़ेगी ना। अवकलन के लिए क्या खींचना पड़ेगा?
स्पर्श
बिना स्पर्श रेखा खींचे अवकलन होगा नहीं, क्योंकि इस, इस अवकलन का मतलब ही है कि स्पर्श रेखा का ढाल। मन में छाप लो, अवकलन बराबर स्पर्श रेखा का ढाल।
ढाल।
अवकलन बराबर स्पर्श रेखा का, हाँ, जिस बिंदु पर अवकलन बोले मतलब उस बिंदु पर स्पर्श रेखा खींच के उसका ढाल निकालना है।
ढाल।
ढाल मतलब टेन थीटा, ढाल मतलब, समझ में आया?
टेन थीटा
अब जिस बिंदु पर अवकलन करना है मतलब उस बिंदु पर क्या खींचना है?
स्पर्श
स्पर्श रेखा। तो वो बिंदु विद्यमान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
होना चाहिए।
वो बिंदु विद्यमान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? और ये ये मान लीजिए कि ये बिंदु विद्यमान नहीं होता, अब मुझे इस पर बोला जाता कि इस पर स्पर्श रेखा खींचो, तो क्या मैं स्पर्श रेखा खींच पाता?
नो सर।
सर।
भगवान जाने इस पर क्या हुआ होगा। बिंदु शायद ऊपर चला गया हो यहाँ पे, या हो सकता है बिंदु शायद नीचे चला गया हो, या फलन ऐसा घूम करके आ गया हो, ये था इस तरीके से कुछ भी हो सकता था, हाँ या ना? मतलब यदि कोई फलन बीच में असतत है तो उस पर स्पर्श रेखा खींचना पॉसिबल नहीं है।
नहीं है।
समझ में आया ना? अगर कोई फलन असतत है तो उस पर स्पर्श रेखा खींचना पॉसिबल नहीं है, और अगर स्पर्श रेखा नहीं खींच पाओगे तो उस पर उसका ढाल भी निकाल नहीं पाओगे।
नहीं
मतलब जो फलन असतत होता है उसका अवकलन कभी होता नहीं है, वह अवकलनीय नहीं होता है।
नहीं।
समझ गए? तो प्रत्येक असतत फलन, प्रत्येक असतत फलन अनअवकलनीय होता है। कैसा होता है?
अनअवकलनीय
लिख लो कॉपी में, प्रत्येक असतत फलन अनअवकलनीय होता है, मतलब असतत फलन का अवकलन नहीं किया जा सकता है। प्रत्येक असतत फलन अवकल अनअवकलनीय होता है, ठीक है ना? मतलब कोई असतत फलन है तो आप उसे अवकलनीय नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उस बिंदु पर आपको मौका ही नहीं मिलेगा स्पर्श रेखा खींचने का और ढाल निकालने का। आपकी स्पर्श रेखा ही नहीं खींचेगी तो कहां से ढाल निकालोगे?
और प्रत्येक सतत फलन आपका
प्रत्येक असतत फलन अनअवकलनीय होता है। अब इन्होंने कहा क्या सर इसका मतलब प्रत्येक सतत फलन अवकलनीय होगा? नहीं, इसमें भी ट्विस्ट है, इसमें भी ट्विस्ट है कि प्रत्येक सतत फलन अवकलनीय नहीं होता है। असतत तो
होगा ही नहीं।
होता ही नहीं।
होता ही नहीं है, ये तो गारंटी है। असतत फलन तो अवकलनीय नहीं होगा, ये गारंटी है, क्योंकि बीच में टूट जाएगा तो टेंजेंट कहां खींचोगे। मगर यदि सतत भी है तो आपको चेक करना पड़ेगा, सतत भी है तो चेक करना पड़ेगा। क्या चेक करना पड़ेगा? आइए पहले एग्जांपल दे देता हूं। ये देखिए, ये एक सतत फलन है, क्या नाम है इसका? Y बराबर मॉड एक्स, यानी एफ एक्स बराबर कितना?
मॉड एक्स। बोलो जी हाँ है ना? वाई को एफ़ एक्स बोलते हैं।
यस सर
अब ध्यान से देखिए ये बिंदु। <clears throat> मैंने कहा इस बिंदु पर स्पर्श रेखा खींचो, थोड़ा अलग कर लिया ये देखिए, अक्ष से अलग कर लिया। ये बिंदु है, इस बिंदु पर क्या खींचो भाई साहब? स्पर्श रेखा। स्पर्श रेखा का काम है केवल एक बिंदु को टच करना। स्पर्श रेखा कभी दो बिंदु को टच
नहीं कर
नहीं कर सकते।
नाम ही है, एक बिंदु पर टच करना। अब देखिए मैं इस बिंदु पर एक बिंदु से टच करती हुई लाइन बनाता हूँ। ये बोलो, टच करके गई?
यस सर
टच करके गई?
यस सर
टच करके गई?
यस
फलन सतत है, मगर फलन अवकलनीय नहीं है।
नहीं है।
समझ में आया? नहीं आया? हाँ बताता हूँ, क्योंकि एक बिंदु पर कितनी स्पर्श रेखाएँ हैं?
अनंत।
अनंत। कितनी हैं?
अनंत।
अनंत। अनंत रेखाएँ, स्पर्श रेखाएँ मतलब अनंत ढाल बनेंगे। कितने ढाल बनेंगे?
अनंत।
मतलब डी बाई डी एक्स के एक नहीं, अनेकों मान आएँगे। क्या ये संभव है?
नो
नहीं है। इसलिए ज़रूरी नहीं है कि हर सतत फलन क्या हो, अवकलनीय हो। सतत फलन में उन पॉइंट को बाहर कर देना जिन पर शार्प एजेस आ रहे हैं। क्या आ रहे हैं?
चार।
शार्प एजेस, कोने वाले एजेस। समझ में आया?
यस सर
कोई दिक्कत? और साथ में फलन अंत बिंदुओं पर अवकलनीय नहीं होता है। जैसे मान लीजिए अंत बिंदु है, मान लीजिए फलन यहीं तक दिया गया है। अब इस बिंदु पर भी देख लीजिए, ये देखिए, हाँ या ना?
यस सर
कहाँ टेंजेंट बनाओगे भैया?
अनंत
बहुत सारी टेंजेंट बनेगी, बहुत सारी स्पर्श रेखाएँ बनेगी। आई बात समझ में ना? क्लियर हो गया? तो केवल सतत देख देख लेने से ये पता नहीं चल जाता कि वो अवकलनीय है। इसलिए दूसरा टेस्ट आने वाला है इस चैप्टर का दूसरा पार्ट, अवकलनीयता। पहला पार्ट क्या है? सांतत्य। पहला पार्ट हमने देखा कि फलन सतत है या नहीं है। दूसरा पार्ट क्या देखेंगे? अवकलनीयता, मतलब फलन अवकलनीय है या नहीं है।
नहीं।
समझ गए ना? सांतत्य होने के बाद पहला चेक हो गया, सांतत्य हो गया। सांतत्य ये बताएगा कि ग्राफ पूरा फ्लो में है कि नहीं है, और अवकलनीयता बताएगी कि ग्राफ जो है उसका डिफरेंशिएशन, उसका अवकलन कर सकते हो या नहीं।
नहीं कर
समझ में आ गया ना? तो बताइए, अगर अवकलनीय होगा तो सांतत्य होगा कि नहीं होगा?
होगा।
हाँ, अगर कोई फलन अवकलनीय है तो वो 100 परसेंट क्या होगा? सतत होगा। बट यदि सतत है तो 100 परसेंट अवकलनीय होगा क्या?
नहीं
नहीं होगा। लिखिए, अतः प्रत्येक अवकलनीय फलन, अतः प्रत्येक अवकलनीय फलन सतत होता है। अतः प्रत्येक अवकलनीय फलन सतत होता है। प्रत्येक अवकलनीय फलन क्या होता है?
सतत हो।
सतत होता है। परंतु जरूरी नहीं है, परंतु जरूरी नहीं है <clears throat> परंतु ज़रूरी नहीं है कि प्रत्येक सतत फलन, परंतु ज़रूरी नहीं है कि प्रत्येक सतत फलन, ज़रूरी नहीं है कि प्रत्येक सतत फलन अवकलनीय भी हो। क्या बताया बच्चों मैंने? हर अवकलनीय फलन सतत होता है, परंतु ज़रूरी नहीं है कि हर सतत फलन अवकलनीय हो। उदाहरण मॉड एक्स लिख लो। उदाहरण एफ़ एक्स बराबर मॉड एक्स, एफ़ एक्स बराबर मॉड एक्स। क्या है क्या नहीं है? सतत है परंतु अवकलनीय नहीं है, लिख लो।
हाँ। नहीं है।
उदाहरण एफ़ एक्स बराबर मॉड एक्स सतत है परंतु अवकलनीय नहीं है। डन बच्चों। <clears throat> सतत तो है परंतु अवकलनीय नहीं है। ठीक है जी, इसको तो अपन अब रफ करते हैं। <clears throat> अब पहली चीज भाई सतत आपने चेक कर लिया और सतत के एग्जाम्पल क्वेश्चन अब आप लगाइए अच्छे से, हर पॉइंट पर सतत चेक करिए, जो नहीं बनेगा उस पर तो डिस्कशन होगा ही। अब बात करते हैं अवकलनीयता कि सर सांतत्य तो आपने बता दिया चेक करना, दाईं सीमा बराबर बाईं सीमा, पहली एक्सरसाइज आपकी यहाँ पे हो जाएगी। अब बात करते हैं अवकलनीयता की, अवकलनीयता कैसी चेक की जाए, ठीक है ना जी। अवकलनीयता, अवकलनीयता कैसे चेक की जाए बेटा, जैसे वहाँ पे था कि दाईं सीमा बराबर बाईं सीमा, वैसे यहाँ पे चलता है। वहाँ पे क्या चलता था, f of a plus h बराबर एफ ऑफ़ ए माइनस, याद है?
यस सर
यहाँ पर केवल डैश लगा दो, क्या लगा दो जी, डैश लगा दो। F dash a plus h, इसको बोलते हैं दायां अवकलज। क्या बोलते हैं?
दायां अवकलन
अवकलज बराबर कितना, बायां अवकलज। अवकलनीयता के प्रश्न मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल में नहीं आते हैं, बहुत कम आते हैं, ना के बराबर आए हुए हैं। तो आप चाहें तो इस सेगमेंट को छोड़ सकते हैं, इस एक्सरसाइज में दो तीन प्रश्न ही हैं, इसको आप चाहें तो छोड़ सकते हैं, ये वाला पॉइंट, ठीक है ना। तो f dash a plus h equal to f dash a minus h, दाईं अवकलनीयता बराबर बायां अवकलज, दायां अवकलज बराबर बायां अवकलज। अगर ये सही हो गया, ये फिट बैठ गया, तो फलन आपका अवकलनीय है, और यदि ये फिट नहीं बैठा तो आपका फलन अवकलनीय नहीं है। आइए देखते हैं भाई कैसे होता है इसमें। जैसे अच्छा, पहले मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं, शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास कोई फलन है मॉड एक्स, बोलिए जी, मॉड एक्स का मान क्या होता है? मॉड एक्स का मान होता है एक्स ग्रेटर देन जीरो पे मॉड एक्स किस पे टूटता है? एक्स पे, और एक्स लेस देन जीरो पे किस पे टूटता है? माइनस एक्स पे।
F dash A plus H किस पे निकलेगा? जैसे अब मान लीजिए हमें ज़ीरो पर चेक करना है, किस पे चेक करना है? ज़ीरो पे। हमें चेक करना है कि ये फलन ज़ीरो पर अवकलनीय है या नहीं है, ठीक है ना? ज़ीरो पर अवकलनीय है नहीं, तो एक वैल्यू हमें निकालना है, इसका डिफरेंशिएशन किससे? ज़ीरो से ज्यादा पे, क्योंकि एक ही जगह कौन खेल रहा फिलहाल? ज़ीरो।
ज़ीरो।
तो एक हमारा निकलेगा F dash zero plus H, बोलिए हाँ, और एक निकलेगा F dash zero minus H, मतलब एक्स इक्वल टू ज़ीरो का कोई काम नहीं है।
नहीं।
याद रखिएगा इस बात को। सांतत्य में एक्स इक्वल टू ज़ीरो का भी एक पॉइंट था, वहाँ पे ज़ीरो पे भी चेक करते थे, मगर यहाँ पे ज़ीरो पे कोई चीज चेक नहीं करना है।
Yes sir. नहीं।
एक तो ज़ीरो से ज्यादा का फलन चाहिए, एक ज़ीरो से कम का फलन चाहिए।
कम का।
अब आइए उनको करते हैं अवकलन करते हैं। क्या करते हैं उनका? अवकलन, ठीक है जी। तो ये क्या था? ये था एफ एक्स। क्या था ये? अब आइए ये निकालते हैं अपन F dash X. F dash X मतलब जानते हैं अवकलन। हाँ बोलिए, प्लस एक्स का अवकलन कितना होता है?
One.
वन। क्या होता है?
One.
वन। मतलब एक्स की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी होने पर जो अवकलन आया है वो कितना आया है? वन आया है। अरे ज़ीरो से बड़ी है कि नहीं है?
Yes sir.
ज़ीरो से बड़ी होने पर अवकलन कितना आया है?
One.
वन। मतलब इनडायरेक्टली मैं लिखूं कि F dash zero plus H बराबर कितना निकला?
One.
One, x greater than zero पे। और एक्स लेस देन ज़ीरो पर अवकलन कितना निकला बोलिए? वन। मतलब F dash zero minus H बराबर कितना आ गया?
Minus one.
Minus one. बोलिए हाँ है ना। ये दोनों अवकलन किसके आजू बाजू निकले हैं? ज़ीरो के आजू बाजू। किसके आजू बाजू निकले हैं?
Zero.
क्योंकि हम किस पर चेक कर रहे हैं? ज़ीरो पर। तो बताइए क्या ये फलन में अवकलनीयता दोनों <clears throat> दायां अवकलज बायां अवकलज बराबर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं?
No sir.
मतलब ये फलन x इक्वल टू ज़ीरो पर अवकलनीय नहीं है।
नहीं है।
समझ में आया? यह फलन x इक्वल टू ज़ीरो पे अवकलनीय नहीं है। ये इसकी शॉर्टकट मेथड है। आपने डायरेक्टली फंक्शन को तोड़ा और चेक कर लिया कि ये है या नहीं है, बट ये मेथड आपको बुक में नहीं लगानी। अगर आपके बोर्ड्स में पेपर आता है तो आपको ये मेथड लगानी नहीं है, नहीं तो चार नंबर का एक नंबर देगा। तो कौन सी मेथड लगानी है आपको? आपको लगानी है जो लीगल मेथड आपकी है, है ना, दायां अवकलज और बायां अवकलज का सूत्र निकालने वाली मेथड। तो मैं आपको दोनों फॉर्मूले लिखा देता हूँ, दायां अवकलज के और बायां अवकलज के। दायां अवकलज होता है बेटा limit h tends to zero, limit h tends to zero, f of किस पॉइंट पर? ए पर, a plus h minus f a upon कितना? एच। ये है दायां अवकलज का फॉर्मूला। बायां अवकलज का फॉर्मूला होता है बेटा देखिए equal to limit h tends to zero f of a minus h minus कितना? एफ ए अपॉन कितना बेटा? माइनस एच। ये होता है सूत्र बाएँ अवकलज का। ये दाएँ अवकलज का सूत्र है और ये किसका है? आइए इसको सॉल्व कर देता हूँ मैं। किसके लिए?
एच में भी माइनस है।
हाँ नीचे भी माइनस रहता है इसमें, बिल्कुल ठीक है ना। अगर आप माइनस साइन का मल्टीप्लाई ऊपर कर देंगे तो एफ ए आगे आ जाएगा और एफ ए माइनस एच पीछे चला जाएगा, तो फिर माइनस एच मत लगाइए, आपकी मर्जी।
सर सांतत्य वो एफ डैश डैश नहीं लगता सर ऊपर।
कहाँ बेटा?
इसमें एफ डैश
हाँ इसमें एफ़ डैश लगता है, ये देखिए। तो ये क्या लिखा है मैंने? ये f dash a plus h का मान है, ये जो लिखा है। ये किसका मान है? F dash a minus h का। वही तो ना, सांतत्य में आप फलन के बारे में चेक करते हैं और इसमें इसके अवकलज के बारे में चेक करते हैं, इसलिए डैश पे खेलेगा। वो किस पे खेलता था? एफ़ पे। आई बात समझ में ना? हाँ आइए देखते हैं। तो अब यदि हम बात कर रहे थे कौन सा फ़ंक्शन था, वही अपना था मॉड एक्स बराबर, है ना बेटा? मॉड एक्स बराबर एक्स जब एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो और माइनस एक्स कब? जब एक्स लेस देन ज़ीरो ठीक है जी? तो हम दो दो चीज़ें निकालेंगे, एक f dash zero plus h और एक f dash zero minus h. ये है दायां अवकलज और ये है बायां अवकलज। फीलिंग पूरी पूरी पकड़ो, एक ही जगह कौन खेल रहा है? ज़ीरो। एक ही जगह कौन खेल रहा है? ज़ीरो। अगर एक ही जगह वन खेलता तो वन प्लस एच, दो खेलता तो टू प्लस एच, है ना बेटा? तो हम ज़ीरो पर चेक कर रहे हैं तो f dash zero plus h. आ जाओ, फॉर्मूला लगाओ, limit h tends to zero, यहाँ तक आ गए। F of zero plus h, f of कितना? ए, ए की जगह कौन है? Zero plus h minus f a मतलब कितना? F zero, F Upon कितना बोलो?
Zero.
एच। इधर देखते हैं, f of limit h tends to zero रहने दीजिए, f of zero minus h क्या हो गया भैया? Zero minus h minus f of कितना? ज़ीरो अपॉन कितना? माइनस एच। चलिए आइए पुट करते हैं। हाँ, limit h tends to zero रहने दीजिए, f of zero plus h, zero से बड़े के लिए फ़ंक्शन कौन सा लगेगा? ये वाला। बोलिए ऐसा नो। ज़ीरो से बड़े के लिए फ़ंक्शन लगता है ये वाला, तो f of zero plus h मतलब एक्स की जगह आएगा ज़ीरो प्लस एच, कितना आएगा? एच ही आएगा, आ नहीं आएगा बताओ। H minus f of zero, एक पॉइंट इसमें ये भी लिख देगा वो, एक्स इक्वल टू ज़ीरो पर कितना? ज़ीरो होता ही है।
सर एक बार और एक बार और बताओ।
हाँ बेटा, ये फ़ंक्शन तुमको पता है कि नहीं पता? ये तो तुमको क्वेश्चन में दिया रहेगा, बस अब इसके अकॉर्डिंगली इसमें वैल्यू पुट करते जाओ। ये फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा। बोलो हाँ, ये फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा। फिलहाल एक ही जगह किस पर वैल्यू निकालनी है? ज़ीरो पे। एक ही जगह किस पे वैल्यू निकालनी है? ज़ीरो पे। तो एफ ऑफ़ ए की जगह ज़ीरो डाल दो, zero plus h minus f zero upon कितना? एच। डाल दिया वैल्यू। अब आ जाओ भाई, वैल्यू पुट करते हैं। तुम बताओ मुझे f of zero plus h में कौन सा फ़ंक्शन लगेगा? ज़ीरो से बड़े के लिए कौन सा लगेगा? ऊपर वाला, बीच वाला, नीचे वाला? ऊपर वाला लगेगा भाई, ज़ीरो से ग्रेटर के लिए देखो लिखा हुआ है, हाँ या ना? तो ज़ीरो से ग्रेटर के लिए क्या लगेगा? एक्स। तो एक्स रख दीजिए, एक्स की जगह क्या रखना अपन को देखो, a plus h. A plus h मतलब क्या? ज़ीरो प्लस एच। एक्स अपना क्या है फिलहाल? ज़ीरो प्लस एच। तो अपन ने डाल दिया f of zero plus h, x अपना है कितना? Zero plus h minus f a, f a, a point क्या है? ज़ीरो अपॉन कितना? एच। चलो सॉल्व करते हैं। एफ ज़ीरो प्लस एच क्या है फ़ंक्शन? ज़ीरो से बड़े के लिए जो फ़ंक्शन आ रहा है वो एक्स आ रहा है। क्या आ रहा है? एक्स आ रहा है, मतलब ज़ीरो प्लस एच जो है वही उतार दो। तो ज़ीरो प्लस एच यानी एच होता है, तो क्या आ गया यहाँ पे? एच माइनस एफ ज़ीरो का मान देखो कितना दिया है, ज़ीरो पर फ़ंक्शन की वैल्यू कितनी होगी?
ज़ीरो। ज़ीरो पर कितनी होगी? ज़ीरो। तो ज़ीरो अपॉन कितना हो गया भाई साहब? एच। एच से एच क्या हो गया? कितना आया आंसर? वन। मतलब दाई सीमा कितनी आ गई? बोलो क्लियर है कि नहीं है? बन जाएगा ना?
लेकिन सर एच एच की जगह ज़ीरो नहीं रखना
अरे रखने का मौका तो दो, कट गया तो कहाँ रख दूँ? पहले काटना है ना।
लास्ट में
और क्या लास्ट में, तभी तो। यस और नो। अब जैसे वो क्वेश्चन कराया था x square minus nine upon x minus three, बोलो यस और नो। तो पहले ऊपर नीचे काटा नहीं था अपन ने, x minus three x minus three, और हर जगह आप थ्री थ्री रख दोगे फिर तो आंसर ज़ीरो बटे ज़ीरो रहेगा हमेशा। फिर लिमिट सॉल्व करने का मतलब क्या हुआ? फिर तो वो अनिर्धार्य बना ही रहेगा। अनिर्धार्य था इसीलिए तो अपन उसको सॉल्व किए। आगे देखिए, <clears throat> हाँ ध्यान से देखना, f of zero minus h, zero से कम वैल्यू है कि ज़ीरो से बड़ी?
ज़ीरो से कम।
कम है ना यार। ज़ीरो माइनस एच, ज़ीरो से कम के लिए कौन सा फंक्शन अप्लाई होगा, ऊपर वाला कि नीचे वाला? नीचे वाला, मतलब माइनस एक्स, माइनस एक्स। तो भैया चलिए रखता हूं limit h tends to zero minus, और एक्स की जगह ये बैठा है कि नहीं बैठा? बोलो बोलो यस। माइनस एच, एक्स की जगह कौन बैठा है? ज़ीरो माइनस एच बोले तो कितना? माइनस एच, और ये कितना है अपॉन कितना?
ज़ीरो H
माइनस एच. यस और नो? माइनस से माइनस कैंसिल, एच से एच, बट एक माइनस नीचे बचा है, बोलो कितना आया?
cancel cancel yes
माइनस वन। कितना आ गया? ये है दायां अवकलज और ये है क्या है?
बाया
क्या दायां अवकलज बायां अवकलज के बराबर है?
नहीं।
नहीं है, अतः इस फलन का अवकलनीय नहीं होगा। किस बिंदु पर? X इक्वल टू ज़ीरो पर, क्योंकि आपने चेक किस पे किया है? ज़ीरो पर, अतः यह x इक्वल टू ज़ीरो पर अवकलनीय नहीं होगा। ठीक है, नोट कर लीजिए इसको अच्छे से। ये अवकलनीय का एक प्रश्न ही काफी है और बाकी इसके जैसे दो तीन प्रश्न आपकी बुकलेट में हैं उनको भी करिएगा।